हे स्टूडेंट्स, चलिए आज कोलॉइड के बारे में डिटेल से जानते हैं क्योंकि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो स्टूडेंट्स, कोलॉइड एक ऐसा हेट्रोजीनियस मिक्सचर है जो होमोजीनियस जैसा दिखता है, क्योंकि इसके पार्टिकल इतने छोटे होते हैं कि हमारी नेकेड आईज इनको डिटेक्ट नहीं कर सकती, लेकिन इनका साइज इतना बड़ा जरूर होता है कि हम इनको होमोजीनियस की कैटेगरी में नहीं रख सकते। तो वो पार्टिकल साइज बेसिकली क्या होता है, वन से लेके थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में होता है। ठीक है, अगर आपका पार्टिकल साइज एक नैनोमीटर से बड़ा हो तो वो कोलॉइड की कैटेगरी में ही जाएगा। थाउजेंड से बड़ा हो तो वो बहुत ज्यादा बड़ा हो जाता है, नेकेड आई से देख सकते हैं, फिर वो सस्पेंशन बन जाता है। ठीक है, तो ऐसा है जो लगता होमोजीनियस है बट एक्चुअली हेट्रोजीनियस है because of their particle size. ये टिंडल इफेक्ट शो करते हैं, जब आप इसके ऊपर लाइट डालोगे इसके पार्टिकल जो है लाइट पड़ती है स्कैटर हो जाएंगे और स्कैटर होने से इसके पाथ को हम देख पाएंगे। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है टिंडल इफेक्ट को देखने का। ठीक है, इसको पार्टिकल को अलग करने का सबसे अच्छा तरीका होता है सेंट्रीफ्यूगेशन, क्योंकि पार्टिकल्स हेवी पार्टिकल नीचे सेटल हो जाते हैं, लाइटर पार्टिकल ऊपर आ जाते हैं। लेकिन इनके टाइप्स है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। टेबल बनाने का तरीका मैं तुम्हें समझा रही हूँ कि डिस्पर्स फेज जिसको सल्यूट बोलते हैं वो एक बार फिक्स कर दो, और जो सॉल्वेंट है जिसको हम डिस्पर्जन मीडियम बोलते हैं उसको चेंज करते रहो। देखो solid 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 in solid, क्यों? क्योंकि ये ज्यादा अमाउंट में, क्योंकि ये सॉल्वेंट है। सॉलिड को सॉलिड में डाला, solid in liquid, solid in gas, फिर लिक्विड फिक्स कर लिया, liquid in solid, liquid in liquid, liquid in gas. ठीक है, फिर गैस फिक्स कर लिया, gas in solid, gas in liquid. जितने भी सॉलिड वाली कैटेगरी होती है उसमें सोल ऐड होता है, क्योंकि सॉलिड है तो solid sol, solid in liquid है उसको सोल मतलब इन अ वे सोल्यूशन हो गया वो। सॉलिड गैस में है मतलब एयर इन्वॉल्व हो रही है तो एरोसोल। इसके एग्जाम्पल देखो, जेमस्टोन्स होते हैं, colour gemstone, ruby topaz. Solid in liquid sol है आपके पेंट है, सेल के अंदर जो फ्लूइड्स होता है। एरोसोल है स्मोक डस्ट के गैस के अंदर थोड़े से स्मोक के पार्टिकल्स है विच आर सॉलिड, ये ज्यादा अमाउंट में होना चाहिए। ठीक है, लिक्विड इन सॉलिड जेल, बहुत सारा सॉलिड था जैसे कि जिलेटिन, उसमें आपने पानी डाल दिया, जेली टाइप की स्ट्रक्चर बन जाती है, तो इसके अंदर आपकी चीज और जेली आता है। लिक्विड इन लिक्विड इमल्शन होते हैं, मिल्क इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, पानी है उसके अंदर फैट पार्टिकल्स है जो लिक्विड होते हैं। लिक्विड इन गैस एरोसोल, ये भी एरोसोल की कैटेगरी है। Fog mist, liquid particle air में आपको दिखते हैं ना, फॉग की फॉर्म में, मिस्ट की फॉर्म में बहुत सारा गैस होता है, तो liquid in gas. Gas in solid आपके सॉलिड वाले सोल हो गए। ठीक है, ये देखो गैस, बहुत सारे सॉलिड में गैस भरी है, प्यूमिस स्टोन इसका एग्जाम्पल, इसलिए वो बहुत हल्के भी होते हैं। ठीक है, अब अगर मैं बात करूं फॉर्म की, फॉर्म में भी आप देखते हो बहुत सारी गैस भरी होती है। गैस इन लिक्विड फॉर्म बनाता है, लिक्विड के अंदर गैस भर जाती है, आप शेविंग क्रीम भी करते हो तो वो किसका एग्जाम्पल है, विप्ड क्रीम हो गया, फ्रॉथ हो गया, सोप हो गया। गैस इन गैस इस कैटेगरी में क्यों नहीं आता, क्योंकि वो होमोजीनियस मिक्सचर बनाता है। ये आठ टाइप है, मैंने तरीका समझा दिया, आई होप इट हेल्प्स, बहुत काम आएगा। Do let me know. आज के लिए इतना ही।